पूजा के लिए जो आप फूल का प्रयोग करते हैं वो फूल आपको नहाने से पहले ही तोड़ना चाहिए नाकी नहाने के बाद श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चानल शिव भक्ति मार्थ में भगवान की पूजा हम सभी लोग करते हैं हम दिन में एक बार तो पूजा करते ही हैं पूजा पाट के देखिए कुछ नियम होते हैं अक्सर हम उन नियमों को नजर अंदाज कर देते हैं वहीं कई बार हमें कुछ नियमों की जानकारी ही नहीं होती देखिए नियम तो क्या हो भगवान आपने क्या किया है वह नहीं देखते हैं, परन्तु कुछ गल्तियां हम करते हैं तो हमारी बात अंसुनी हो जाती है तो हमें इन गलतियों को कभी भी नहीं करना चाहिए तो पूझा करने के कुछ नियम है जो कि बहुत साधारन से नियम है पर इन्हें हमें जीवन में जरूर उतारना चाहिए सबसे पहले तो हम सभी देखिए नाहाद हो करी सुब़े उठकर हम पूझा पाट करते हैं परंतु पूजा पाट करने का एक जो समय होता है, वो होता है सुर्योदय का समय, मैं यह नहीं कहती कि आप सुबह से उठ जाईए, 6 बजे से उठ जाईए, आप नहीं 6 बजे उठ पा रहे हैं, आप करीब 8-9 बजे तक तो पूजा कर सकते हैं, कोशिश करिए कि आप दिन के 10 10 बजे के पहले पहले अपना पूजा पाट कर लीजिए, इसनान कर लीजिए, क्योंकि सुबह में किया गए असनान और पूजा का एक विशेश महत्व होता है, सूर्योदय का जो समय होता है, वो संधी काल कहलाता है, यानि कि सूर्य जब उगरा है, मतलब आपको उपते सू अब देखिए, जब आप पूजा करने जाते हैं, तो हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जब आप पूजा करने के लिए, हमारी छट पे, हमारी बालकनी में कुछ फूल लगे होता है, जिरे हम तोड़ के भगवान को अर्पित करते हैं, तो उसका एक नियम होता है, फूल आप अपने नहाने के पहले तोड़िए, देखिए, अगर नहाने के बाद आप पूलों को तोड़ते हैं, तो पुराणों में लिखा हुआ है, कि नहाने के बाद तोड़े गए फूल, जब आप भगवान को चड़ाते हैं, तो भगवान को नहीं आपको खुद को समर आपको बगवान के सामने प्रकट करता है तो फूल का मुख मेर्फ बगवान के सामने प्रकट करता है अब एक चीज हम कहां गलती करते हैं हम किसी भी दिशा में वैसे तो उत्तर पूर्व की तिशा बहुत शुब मानी जाती है तो किसी भी दिशा में पूजा पाथ ना करें या मंदिर का जो भी आपका अस्तान है वो कोशिश करें आपके घर का जो मंदिर है वो इर्शान कोड म या मुख्ष आपका जब आप पूजा करें तो आपका पूर्विया उत्तर की तरफ होना चाहिए और अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात जब आप आर्ती करते हैं तो कुछ लोगों की हैबिट होती है कुछ की आदत होती है कि आर्ती के साथी कपूर को भी वह प्रज्व करना चाहिए आर्ती करने के बाद जब कर पूर गौरम का समय होता है उस समय पे आपको प्रज्वलित करें और एक चीज का विशेज ध्यान रखें जब आप भगवान को तिलक लगाते हैं तो कई बार हम होता है हमने सिंदूर लिया सभी भगवानों को लगा दिया यह नही कि भगवान को आपको लगाना चाहिए इसके बाद हम कहां गलती करते हैं हम तुलसी जो की श्री हरी विश्नु की प्रिये है श्री कृष्ण को ही समर्पित की जाती हो श्री हरी विश्नु को ही मा तुलसी को समर्पित तुलसी दल समर्पित किया जाता है वो हमें अन्य भग ऐसी मर्पित कर सकते हो एक चीज का विशेज ध्यान रखीएगा जब आप प्रजबलित करते हैं घर के अंदर तो दीपक यदि आपका तेल का दीपक है तो उसमें आप तेल की तो तो किसे की बाति लखे हैं फटी आप को देक्टा को कॉंसी बाती हैं चाहिए बनाया हुआ है मगर आप विस्तार में जानकानी चाहते हैं तो मुझे comment box में बताइएगा मैं उसके लिए भी आपके लिए एक वीडियो बना दोंगी और एक चीज का विश्यश ध्यान रखे जब आप धूप दीप करते हो तो जब आप सुभे का मतलब पूजन करते हो यह शाम का पूजन करते हो तो दीपक चलाने के साथ साथ सुगंदित अगर बत्ती या फिर धूप दीप का प्रियोग करिए उससे क्या होता है मालक्ष्मी जाओ पर दो टो कि सुगंद सभी देफ्ताओं को बहुत जादा इत्र की खुश्भू हो गई या अन्य जो भी होती है जैसे हम के वड़ी की कई वर धूक ईूज करते हैं या जो भी अन्य आप दूप यूज करते हो वह खुश्भूदार होनी चाहिए जिससे खेंगे घर क सुगंदित चीजों का प्रयोग अपनी पूजा के अंदर जादा करें और एक चीज का विशेश ध्यान रखिए जहां हम गलती करते हैं बिना आसन के कभी भी आपको पूजा नहीं करने चाहिए यदि आप आसन बिछा कर पूजा नहीं करते हैं और आप जमीन पे या फर्श खड़े ओकर डारेक्टली पूजा करते हैं तो आपकी पूजा का पूरे जो भी पुन्यफल है वो या तो धर्ती माता को समाहित हो जाता है या फिर देवराज इंद्र को सका भाग चला जाता है क्योंकि पुरानों में बढ़नेत है जब भी आप पूजा पार्ट करें आसन करें आप उसको लेने के बाद भी पूजा करें जिससे कि आपका पूरा प्ल आपको प्राप्त तो आशा करती हूं यह जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर जानकारी पसंद आई है तो कमेंट बॉक्स में ओम नमस्षिवाय लेखना बिल्कूल नम भूले और यदि जया मता रानी दूस्टू